हेलो प्रेंट नमस्ते स्वागेता आपका मेरे जैनल एम फेक्णिंग जामे और आज हम इस वीडियो पीडियो से स्थेखेंगे कि बैक कले फुशेफ कैसे करते हैं तो पहले बैक कले फुशेफ देख लेते हैं तो दोस्तो इसे कहते हैं बैक क्लब पुश अपर आज हम सीखेंगे इसे क्या कैसे जाता है तो दोस्तो बैक क्लब पुश अप्श एकने के लिए सबसे बहुले स्टैप है जब फुश आप कैसे करते हैं अब आपने पुशुप की पोजिशन ले ली अब अब सिंपल पुशुप कीजिए और आप फ़ुड़ा नप नीचे से समीन पर हातों को उठाने के कोशिश कीजिए जम्पुशुप उपने और और उस दिया दौरान आप कोशिश करूप एक आपको अपने हाथों को पीछे कैसे उपर उठाइना है, sけれफ ही के लिए जैसे जैसे आप इसको करते जले जाएंगे आप पूशुम ले जाएंगे आपको ही जाएंगे कि आपको हाथ कैसे किस तरह से आप अपने शरीर के छिवाना आई और उसको पाद आपने कमर के पीछी ले जाके क्लैप करने हैं तो दोस्तो बैक क्लाप पूशॉप सीखने के लिए पहला स्टैप का जंप पुशॉप था पापने जूरिंग जंप पुशुप अपने हाथों को कमर में च्वाना और अब मैं चुखाऊंगो तीजरा स्टैप जो है पास उसके पास किस सरह से टाइमिंग बनानी है और यह टाइमिंग बहुत रख्टेस करें इसके कहते हैं बैग्ट लब पुशॉप की तैमिंग तो आब हम सीखेंगे तीसरा स्टैप टाइमिंग के लिए आपको अपने हातों को बहुत फास्ट पीछे की साइड ले जाना है कितना फास्टे साथ है यह आपकी पोजिशन होगी रोस्तों टाइमिंग सीखने के लिए यह अगर आप फुशफ की पोजिशन में बैठते हैं तो आपकी पोजिशन यह होती है तो जैसी आप अपने आप पंप करेंगे तो हमें बहुत ही जल्दी हाथ तच करके वापीस आना होता है यह आपने खुशफ माया हाथ तच के लमीन पर आगे तो हमें पहले तो बहुत फास्ट यह प्रेक्स करने पड़ेगी अगर आप साई टाइम पर जमीन पर वापिस नही तो अब जाना एलिवेटेड शर्फेस को सीखने इसदे की मैं आपको बताओंगा इसकर आपको एप अब एलिवेटेड सर्फेस के सीखने का एक फासदा है कि आपको एक आईडिया लग जाएगा कि आप जब जमीन पर करेंगे तो आप किस तरह से करेंगे इससे आपकी टाइमिंग भी शुदर जाएगी और पोर्स भी आपको पता लग जाएगा आपको कितना दिन आएं पंप करने के लिए और अपने बॉड़ी को अब उठाने के लिए तो जैसे की तो से देखते में एक बास और यह हातों की क्लैब करने के टाइमिंग है वह ऐलिवेटेड पुशप से ही आपको अच्छे से आएगी तो दोस्तों ऐलिवेटेड बैक क्लैब पुशप्स आप स्टार्ट दिरे दिरे करें और जैसे जैसे आप उसको करने लगें आप अपने बैक लैब की टाइमिंग और स्पीड बढ़ा दें उससे आपको आइडिया हुआ कि जमीन पर आपको किस तरह से स्पीड बनानी है और अपने आपको बचाना है जोट खाने से तो जैसे कि अभी मैं पहले सुड़ो करूँगा और अब मैं फास्ट करूँगा उसके बाद है अब इसको आए अब इसक दोस्तों इस तरह से आप अपनी बैक क्लाप की स्पीड बढ़ा सकते हैं दूरिंग एलिवेटेड बैक क्लाप पुशक और एक बार आप अच्छे से सीख चाहेंगे एलिवेटेड पूर सर्फेस पर करना तो आप प्रेटिस परिए प्यांड पर हो देखें दोस्तों को गया के बैसे एजीलियू हो जाता है वह हम अपने थे अपने सब्सक्त्राइब कर पहले हैं रख गर करना तरुशक याद करते हैं बहला सबस्स्ता था कि पुशपक्पुश्पक्षण मुश्राण के दूरा आपने हातोंह नों कुशवाना इसे हाफ बैक क्लाब पुशब्स करने के लिए आप इसे करने से आपके स्ट्रेंग्स बहुत बढ़ेगी और आपके शोल्डर बढ़े मजब बन जाएंगे इसे करने से रोजोस्तो आज हमने इस वीडियो से सीखा कि पैक्लाब पुशब्स करते हैं अगर आपके कोईधी कोई पुषब्स या अधर काइंड पुशब्स किस तरह से करते हैं आप मज़े कमेंशने पूस सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आइज करें अपने फैमली वालों को और मेरे चैनल को एंवके जग सब्सक्राइब करें और मिलते हैं एक नई वीडियो में बन्यवाद है कर दो कर दो कर दो